नमस्कार बोलता वे और नीज मीडिया में आपका स्वागत थे बेगुसराई जीले की कारियरस सभी 102 एंबुलेंस कर्मचारी इस COVID-19 जैसे विकट समय में 24 जनवरी से और निश्चित कारिन हर्ताल पर जाने की तैयारी में है जिसकी सुचना जीले के हर उच्चाधी कारियों को लिखित रूप से सुचित कर दिया गया है जिसकी जानकारी देते हुए 102 एंबुलेंस कर्मचारी के संग इंटक के जीला अध्यक्ष रामानन ने बताया कि आज सुक्रवार को जीला स्वास्त समीती बेगुसराई के समक्ष कोबिड-19 का पालन करते हुए जीला के सभी 102 एंबुलेंस कर्मचारी ने इंटक के बैनर तले संती पुर्ण रूप से परदर्शन किया सभा के अध्यक्षता करते हुए इंटक बेगुसराई जीले के उपाध्यक्ष अतुल कुमार ने बताया कि सरकार गट जोर कमपनी के दोरा बिगत पाँच वर्षो से सभी कर्मचारियों को ठगते आ रहे हैं जूटे तसलित दे कर ठगने का काम कर रही है लेकिन इस वार आरपार की लराई लरने में हम लोग तयार हैं जीला मंतरी मनोज कुमार ने सभा को संभोधित करते हुए कहा कि कर्मचारियों की मांग जाया जे जब तक मांग पूरी नहीं की जाएगी तब तक लराई लरी जाएगी जीला देक्ष रमानंद कुमार ने अपने पुड़ाने अंदाज में कम्पनी को आरे हाथों लेते हुए कम्पनी को आगा कराया कि कर्मचारियों को समय रहते मांग पूरी कर दे वरना हर्ताल अबदी में मरीज को कुछ भी होती है तो उसका मुअबजा PDPL एबं सम्मान फा 2018 से फरवरी 2019 EPF मद की कटोती की गई रासी उक्त कर्मचारी के खाता में जमा की जाए बकाया मांदे का अविलम वुगतान किया जाए हर्ताल अबदी में वुगतान का आश्वासन जिला पतादिकारी मोहदे के दौरा किया गया था लेकिन अभी तक वुगतान नहीं किया ग गया है उक्त अविदी का वुगतान जल्द किया जाए समय तिन अन्य मांग किया गया है मोके पर जीला सचीब हरे राम कुमार समय जीले के विविन प्रात्मिक स्वास्त केंद्र के दर्जनों 102 एंबुलेंस कर्मचारी मौजूद थे धन्यवाद